हेलो नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Railways Crackers में आपका। फ्रेंड्स, RPF ANCILLARY TRADEMAN का GARDENER के ऊपर जो ट्रेड टेस्ट मैं बना रहा हूँ, मैंने पहले भी इसका ट्रेड टेस्ट के ऊपर वीडियो बनाया था, लेकिन आज जो डिटेल में इसका वीडियो बना रहा हूँ उसमें आपको कुछ क्वेश्चंस मिलेंगे, चार से पाँच क्वेश्चंस मिलेंगे। उन चार से पाँच क्वेश्चनों में से आपका जो चार क्वेश्चन जो है ना वो पूरा करेक्ट मिलेगा, जिसमें चार क्वेश्चनों में आपका दस दस मार्क करके चालीस मार्क का पूरा ट्रेड टेस्ट होता है। ट्रेड टेस्ट होने के बाद देखिए फ्रेंड्स, ट्रेड टेस्ट के बारे में हम आज अच्छे से जानकारी लेंगे। पूरा क्वेश्चन मैं लिख के रखा हूँ, आप फटाफट काम करिए, एक काम करिए, एक पेज ले लीजिए और एक कलम ले लीजिए। ये दोनों चीज़ आपके पास होना ही चाहिए ताकि आपको जो है ना क्वेश्चन करेक्ट मिल सके और क्वेश्चन के आंसर भी मैं आपको करेक्टली बता पाऊँ। ठीक है, तो फटाफट करिए। और आपसे बस एक रिक्वेस्ट होती है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश करिएगा ताकि सभी लोग इसके बारे में जानकारी हासिल कर पाएँ। पहला क्वेश्चन फटाफट लिख सकते हो आप। मैं आशा करता हूँ कि आपने कॉपी कलम, अ, जो है ना तैयार कर लिए होंगे। पहला क्वेश्चन है कि, अ, इंग्लिश में मैं बोलूँगा, उसका मैं हिंदी उच्चारण भी कर दूँगा आपको। ठीक है, पहला क्वेश्चन देखिए, knowledge of chemical fertiliser and their use. अब बात करते हैं जो है नॉलेज, नॉलेज के बेस पर जो है ना आरपीएफ के चेयरमैन वहाँ पर आपको क्वेश्चन पूछेंगे। ये नहीं कि आपको जो भी है ना क्वेश्चन पीएचडी के लेवल का क्वेश्चन पूछे, पूछा जाएगा, जी नहीं। आपको सिंपल सिंपल प्लांट्स के नाम, कैसे बडिंग होती है, कैसे ग्राफ्टिंग होती है, बहुत ही सिंपल सिंपल सा आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा, जो हर एक बच्चा जिन्होंने, अ, एच एस पास किया या टेंथ पास किया है उनको आराम से ये क्वेश्चंस ईजिली हो जाएँगे, दिमाग में घुस जाएँगे। इसलिए मैं, मैं जो क्वेश्चंस लेके आया हूँ, जो मेरा स्टूडेंट है उन्होंने दिया है क्वेश्चन और उन्होंने बताया था कि सर ये जो क्वेश्चंस आए थे ये पाँचों क्वेश्चन में से चार क्वेश्चन हर एक बच्चे से बारी-बारी से पूछा जा रहा था। ठीक है, और याद रखिएगा फ्रेंड, ट्रेड टेस्ट में आपको थोड़ा टाइम ज़्यादा लग सकता है क्योंकि सुबह से शाम हो जाती है बच्चों को निकलते निकलते। तो ये मत घबराइएगा कि मुझसे बहुत सारे क्वेश्चन कराएँगे ये वो, सभी को ग्रुप वाइज वहाँ पर बुलाया जाएगा। अ, वहाँ पर सेट वाइज जैसे आपको फिजिकल में बुलाया गया था पचास पचास का सेट, वैसे ही यहाँ पर ट्रेड टेस्ट में भी सेट वाइज बुलाया जाएगा। ठीक है, मैंने बताया क्या, पहला question knowledge of chemical fertiliser and their use. अब बात करते हैं ज्ञान कि-, कितना है केमिकल फर्टिलाइजर, रासायनिक उर्वरक के बारे में आपको ज्ञान होना चाहिए और वह किस प्रकार से उसको, उसका इस्तेमाल करना है उसका ज्ञान होना चाहिए। आपको कोई भी किसी भी प्रकार के सीड्स का केमिकल फर्टिलाइज़र पूछा जा सकता है। ये नॉलेज आपको याद रखिएगा फ्रेंड्स कि ये नॉलेज आपको रहना चाहिए। ये नॉलेज अगर आपके पास नहीं हुआ तो आप वहाँ पर डिस्क्वालीफाई हो सकते हो। ये नहीं बोल रहा हूँ कि आपको हर बच्चे को डिस्क्वालीफाई कर देगा वहाँ पर आरपीएफ का हर जवान, लेकिन बता रहा हूँ कि आपकी जो मेरिट में जो लिस्ट बनेंगे इस इन क्वेश्चनों के आधार पर ही बनेंगे, तो क्वेश्चन को एक बार समझ लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, क्या पूछा गया था, knowledge of different kind of plant flower and seasonal plants and the ability to recognise them. क्या है नॉलेज, जितने भी प्रकार के प्लांट हैं उस, उनके फ्लावर के नाम। देखिए फ्रेंड्स, प्लांट्स के फ्लावर किस प्रकार के फ्लावर्स के नाम याद रखने हैं आपको। सनफ्लावर, इनका जो है ना किस सेशन में ये तैयार होता है, सनफ्लावर के नाम आप बहुत सारे नेट में मिल जाएगा आपको, बहुत ही इजीली आपको मिल जाएगा कि ये किस सेशन में इसका प्लांटेशन होता है और ये कब इसका मतलब जो है ना ये फ्लावर का प्लांटेशन किस सेशन में होता है। सनफ्लावर हो गया, रोज़ का एक बार अच्छे से पढ़ लीजिएगा। हिबिस्कस जो होता है ना, गड़हुल का फूल होता है जो हम भगवान के ऊपर चढ़ाते हैं वो फूल होता है। मैरीगोल्ड होता है जो गेंदा का फूल होता है, उसके बारे में जानकारी ले लीजिएगा। टुलिप के बारे में जानकारी ले लीजिएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट बता रहा हूँ प्लांट्स, डैफोडिल के बारे में जानकारी ले लीजिएगा। लोटस के बारे में अच्छे से जानकारी ले लीजिएगा। डेजी फूल के बारे में अच्छे से जानकारी ले लीजिएगा। जैस्मिन फूल के बारे में जानकारी ले लीजिएगा और डालिया के बारे में जानकारी ले लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तीसरा नंबर क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगा, knowledge of preservation of seeds of different plants, sessions of plantation and plantation technique. देखिए फ्रेंड्स, आपको मैं बता रहा हूँ किस प्रकार से सीडों को जो है ना, सीड्स को अच्छे से प्रिजर्व करके रखना है, किस प्रकार से उसको संभाल कर रखना है और डिफरेंट प्लांट्स, बहुत प्रकार के प्लांटों के बारे में जानकारी लेनी है, किस प्रकार के प्लांटेशन होंगे, किस सेशन में होंगे और प्लांटेशन की टेक्निक क्या होनी चाहिए, ये जानकारी आपको होनी ही चाहिए अगर आपने ट्रेड टेस्ट के लिए फॉर्म भरा है अपने GARDENER के लिए, माली के लिए, ठीक है। इसके बारे में आपको जानकारी लेनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ, knowledge about budding and grafting. पहले मैं बता दूं बडिंग क्या है। बडिंग एक नवोदित होता है, बडिंग मतलब जो फूलों से निकलते हैं। और मैं बता रहा हूँ ग्राफ्टिंग, ग्राफ्टिंग क्या होता है मैं आपको यहाँ पर ड्रॉ करके दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए मैं एक रोज़ फूल का ले रहा हूँ, यहाँ पर रोज़ फूल, रोज़ फ्लावर का ले रहा हूँ। देखिए क्या करते हैं, यहाँ पर एक प्लांट का जो स्टेम है यहाँ पर थोड़ा कट करते हैं, यहाँ से कट करके क्या, क्या किया जाता है, यहाँ पर एक जो है ना उसमें केमिकल मिक्स करके यहाँ पर किसी रस्सी से, रस्सी से या कोई पट्टे से इसको बांध दिया जाता है। कुछ दिनों के बाद आपको वहाँ पर दिखाई देगा कि नए प्लांट्स, नए जो पौधे होते हैं वहाँ से इजैकुलेट हो रहे हैं। तो इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं ग्राफ्टिंग।
क्या कहते हैं? ग्राफ्टिंग। ग्राफ्टिंग के बारे में कुछ क्वेश्चंस पूछा जा सकता है। ग्राफ्टिंग क्या है और वो उसका जो प्रिपरेशन होता है किस प्रकार से होता है। तो आपको बताना क्या है कि हर एक प्लांट का स्टेम को किसी एक पर्टिकुलर पोजीशन से स्टेम को कट करते हैं। स्टेम को कट करने के बाद वहाँ पर केमिकल हो तो लगाइए, ना हो तो छोड़ दीजिए, क्योंकि वहाँ से नेक्स्ट टाइम में उसको जब पट्टे से बांध दिया जाता है तो नेक्स्ट टाइम वन वीक या टू वीक के अंदर अंदर एक नया पौधा, एक नया एक स्टेम वहाँ से वहाँ पर मतलब रूपांतरित होता है, वहाँ पर मतलब निकलने लगता है। ठीक है, अब बताता हूँ मैं कि ये जो क्वेश्चंस हैं उसको आप कितने क्वेश्चन हुए फ्रेंड? पाँच क्वेश्चन मैंने बताया शायद, पाँच क्वेश्चन। पाँच क्वेश्चन को आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। पहला क्वेश्चन जो था knowledge of different kind of, sorry, knowledge of chemical fertilizer and their use, ये आपने पढ़ा। Second question, knowledge of different kind of plant, flower and seasonal plants and the ability to recognise them, ये सेकंड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन क्या था कि third question, knowledge of preservation of seeds of different plants, sessions of plantation and plantation technique, इसके बारे में आपको जानकारी लेनी थी। ठीक है, अच्छा अभी एक क्वेश्चन बचा है शायद, या लास्ट क्वेश्चन जो है ना आपसे मैं बता रहा हूँ, चौथा नंबर क्वेश्चन जो था, knowledge about budding and grafting, preparing the bucket by using flowers of different colours. ठीक है, अगर आपको कोई भी कलर उसमें प्रोवाइड करना है, कोई भी कलर देना है, तो आपको क्या करना है, उस जगह से क्या करना है, आप काटने के बाद वहाँ पर बकेट का यूज़ कीजिएगा। बकेट का यूज़ करने के बाद जो फ्लावर्स में जो कलर यूज़ करना है, कौन सा कलर के जो निकलेंगे वहाँ पर आपको वो जो है ना फेनोप्थेलिन के कलर से चेंज कर लेना है या किसी केमिकल से चेंज कर लेना है। ठीक है, जो लास्ट क्वेश्चन है उसको पढ़ते हैं, ability to identify and recognise the tools used in gardening. क्या एबिलिटी टू आइडेंटिफाई, पहले हम लोग को पौधों को जो जब हम लोग गार्डनिंग कर रहे हैं तो टूल्स के हिसाब से जो टूल आपके पास है वो टूल निर्धारित करेगा कि वो आइडेंटिफाई करता है कि किस प्रकार के प्लांट आप, आप वहाँ पर उर्वरक कर रहे हैं, वहाँ पर गार्डनिंग कर रहे हैं, उसको आइडेंटिफाई करना होगा, आपको रिकॉग्नाइज भी करना होगा। वहाँ के जो आरपीएफ जवान आपसे ये पूछ सकते हैं कि ये पौधा ये किस सेशन में होगा, इसकी प्लांटेशन कब होगी, और ये आपको ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, प्लांटेशन कब होगी और इसका जो है ना आपको बताना है कि इसको आइडेंटिफाई करके बताना है इसका जेनरिक या जीनस नेम या स्पेसीज नेम, ठीक है ना, जेन, जेनरिक या स्पेसीज नेम।
देखिए फ्रेंड्स, अगर आप कोई भी प्लांट का साइंटिफिक नेम कर रहे हो तो जो जेनेरिक नेम है वो स्टार्ट होता है कैपिटल लेटर से। मैंने आपको पहले बताया था या नहीं, ये याद रखिएगा। जैसे मैं अब हिबिस्कस ले रहा हूँ, हिबिस्कस तो एच से स्टार्ट होगा। अगर इसका स्पीसीज नेम लिखना है तो क्या स्मॉल लेटर में लिखना है फ्रेंड्स, क्या स्मॉल लेटर में लिखना है, समझ आ गया? आप सभी को पता होगा, अगर आपने एच एस दिया है तो बहुत ही अच्छे से पता होगा, अगर एच एस में साइंस पढ़ा है, जिसमें जिन बच्चों ने बायोलॉजी लिया था उस उन बच्चों को एक टूल भी मिलता है, साइंटिफिक टूल, जिसके कारण वो हिबिस्कस फ्लावर को कटिंग और भी बहुत सारे काम कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अगर अब आपको हिबिस्कस फ्लावर, फ्लावर को बोल दें वहाँ के आरपीएफ जवान कि इसको कट करके बताइए इसमें क्या-क्या इसमें सामान इसमें यूज़ हुए हैं, मतलब ये किस प्रकार का है, तो याद रखिएगा फ्रेंड्स ये हिबिस्कस फ्लावर है। ठीक है, मैं बता देता हूँ, ये आपका हिबिस्कस फ्लावर है, हिबिस्कस फ्लावर है, इस प्रकार का आपका हिबिस्कस फ्लावर है। आपको जब कट करिएगा तो यहाँ पर एक एक कुछ गुच्छा टाइप लगा हुआ होता है, इसको पहले स्टार्टिंग से यहाँ से स्टार्ट से कट करिएगा, इसको साइड से निकाल लीजिएगा, फिर बीच में यहाँ से कट करिएगा और ये पौधों जो पाँच, पाँच होंगे, नहीं तो चार भी होते हैं, चार यहाँ पे सीपल्स को निकाल लीजिए, फिर पेटल्स को निकालना होगा आपको, याद रखिएगा सभी को ध्यान से। और उसके बीच जो अंकुरित जो, जो है ना पौधे मतलब बीज था उसको भी साइड कर लीजिएगा। और ऐसे ऐसे करके डिफरेंट टाइप के वहाँ पर सीपल्स, पेटल्स, बडिंग के लिए हो जाएगा। और उसमें जो भी इजेकुलेटेड जो सामान है वो सब चीज़ वहाँ पर रिकॉग्नाइज करके आपको बताना है कि ये सब क्या क्या है। नहीं होगा, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो हमें कमेंट करके पूछिएगा, जो भी क्वेश्चंस है उसके सारी क्वेरी हम आपको आइडेंटिफाई करके बता देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, GARDENER के रूप में, GARDENER का जो ट्रेड है इसके रूप में यही आपका ये क्वेश्चन रहेगा। और ये क्वेश्चंस के अलावा अगर कोई क्वेश्चन पूछे आरपीएफ जवान तो हमें बताइएगा। ठीक है, जब से आपका ट्रेड टेस्ट स्टार्ट हो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट होगी कि क्वेश्चन जल ज़्यादा से ज़्यादा प्रोवाइड करिएगा हमारे चैनल पर, ताकि मैं और भी डिटेल में आपको आंसर प्रोवाइड करूं। जो मैं ये बता रहा हूं फ्रेंड्स, अगले, अगले वर्ष के दिनों में कुछ दिनों के पहले ही पूछा गया था, तो इसलिए मैं आपको शेयर कर दिया ताकि वो आइडिया आपके मन में रह जाए, जब आपके कोई पास क्वेश्चन आए तो आराम से उसका आंसर आप दे पाएँ। ठीक है, तो ये बहुत ही आसान टेक्निक है जो बच्चे प्रिपेयर हो रहे हैं आरपीएफ एंसिलरी ट्रेडमेन के लिए। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट, कोई ट्रेड लेकर आऊँगा, स्वीपर का ट्रेड या कोई भी ट्रेड मिलेगा तो लेके आऊँगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।